हलो स्टुडेंट्स चलिए स्टार्ट करते बटा एक्सरसाइज 6.5 का क्योस्चन नंबर 3 देख लेते हैं स्टेटमेंट देखते हैं एक बार क्या है इंट्रेंगल ABD राइट एट एक ABD ट्रेंगल है जिसके अंदर एंगल A क्या है 90 डिग्री है एंड AC जो है वो प्रपेंडिकुलर ओन BD है AC जो है वो BD के उपर प्रपेंडिकुलर है तो सबसे पहले जो गीवन है वो राइट डाउन कर लेते हैं एक बार गीवन क्या है हमारे पास N ट्रेंगल D, A, B एंगल A जो है वो क्या है 90 डिग्री और A, C जो है वो प्रपेंडिकुलर है किसके उपर B, D के उपर उसके बाद क्या करना है 2 प्रूव पे चलते हैं हमें 3 पार्ट्स गीवन है याँ पे 3 पार्ट्स प्रूव करने हैं उनको प्रूव करने के लिए बिटा सबसे पहले क्या करता हूँ मैं जो ट्रेंगल हमारे पास है A, B, C और A, C, D इनको A, B, D के साथ क्या कर लेता हूँ similar प्रूव कर लेता हूँ तो इसको प्रूब करने के लिए क्या करेंगे सबसे पहले इन ट्रेंगल D, A, B एन ट्रेंगल D, C, A D, A, B मतलब complete ट्रेंगल और D, C, A ये वाली ट्रेंगल इन दोनों को similar प्रूब करते हैं सबसे पहले complete ट्रेंगल में angle D और इस small ट्रेंगल में भी angle D, दोनों क्या है common तो angle D equal to क्या है angle D इसको क्या लिख देंगे common है angle A complete ट्रेंगल के अंदर और D, C, A के अंदर angle C 90 degree है तो angle A equal to क्या है angle C 90 degree तो क्या लिख देंगे so triangle D, A, B similar है किसके बटा triangle D, C, A के by angle angle similarity से अब दो ट्रेंगल similar होगी इसको क्या कर लेते हैं equation number 1 माल लेते हैं अब बात करते हैं angle D, A, B complete triangle angle D, C दूसरी triangle कौन से हमारी A, C, B A, C, B A, C, B ये वाली triangle इन दोनों ट्रेंगल के अंदर क्या है angle B जो है वो क्या है angle B common angle है ठीक है angle C वो है किसके equal है angle A के equal दोनों क्या हो जाएंगे angle A equal to किसके angle C के 90 degree तो यहाँ पर भी क्या होगी बटा है triangle D, A, B similar होगी कि किसके triangle A, C, B के equation number second same किससे by angle-angle similarity से तो क्या लिख देंगे from first and second तिनो ट्रेंगल सब पसमें क्या होगी बटा हमारी similar दोनों small triangles और complete triangle तो triangle D, A, B similar हो जाएगी triangle D, C, A, K and similar हो जाएगी triangle A, C, B, K ठीक है अब चलते हैं बटा अपने proof की तरफ सबसे पहले first part देख लेते हैं first part के अंदर triangle लेते हैं in triangle A, D, B and triangle C, A, B के अंदर इनके अगर दो triangles हमारी similar हैं तो क्या लिखेंगे triangle A, D, B similar है किसके triangle C, A, B के तो इनकी corresponding side की रेसो क्या होगी बटा equal होती है तो क्या लिखेंगे इस triangle के अंदर B, D, B, A, B is equal to किसके हो जाएगा A, B, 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 C, B के अब ये रेसो कैसे लिए हैं वो देखते हैं सबसे पहले A, D, B के अंदर A, D, B के अंदर सबसे पहली side लिए है मैंने B, D 90 degree के सामने वाली side अप उन में क्या लिया है A, B A, B क्या है base है ठीक है दूसरी triangle है C, A, B के अंदर C, A, B के अंदर multiply करते है A, B into A, B क्या हो जाएगा A, B square is equal to क्या हो जाएगा C, B into B, D यहीचीज हमने क्या करने थी फर्स्ट पार्ट में प्रूव करने थी तो यहाँपे result हमारा प्रूव हो गया second चलते हैं बटा triangle लेते हैं intringle A, C, B and triangle C, A, D क्या है A, C, B और C, A, D C, A, D दोनों यह वाली triangle और यह वाली triangle क्या है triangle A, C, B similar है किसके triangle C, A, D के यहाँपे रेस्व लेते हैं BC by AC is equal to AC by DC कैसे ली वो देखते हैं सबसे पहले BC की बात करते हैं कौन सी triangle है A, C, B इस वाली triangle के अंदर side क्या ली है मैंने BC, यह होगी upon में क्या है AC hypotenuse को छोड़ दिया, मैंने base और perpendicular use क्या है इस वाली triangle में भी क्या करेंगे हम AC क्या है हमारा perpendicular upon में DC क्या है base है, hypotenuse को क्या कर दिया हमने छोड़ दिया, 90 degree के सामने वाली side दोनों में छोड़ दी तो यहाँ पर cross multiply करते AC into AC क्या हो जाएगा AC square is equal to DC into में BC यह हो गया दूसरा भी हमारा prove, third part पर चलते बटा, third part के अंदर बात करेंगे, in triangle DCA and triangle DAB की तो दोनों ट्रेंगल क्या है ट्रेंगल D, C, A similar है ट्रेंगल DAB के रिशो ले लेते हैं क्या होगी DC by DA is equal to DA by DB यह रिशो बिटा अपनी जो हमने prove करना है ना उसके basis पे लेनी है क्योंकि DA का square चीए तो DA तो हमारा use होगा यह होगा तो सबसे पहले DC देखते हैं DC क्या है इस वाले ट्रेंगल में D, C, A के अंदर DC अमारा क्या होगा हमारा base अपोन में DA क्या होगा उसका hypotenuse base upon hypotenuse दूसरी ट्रेंगल DAB के अंदर बात करते हैं क्या है DA DA क्या है हमारा base अपोन में db क्या है इसका hypotenuse, तो दोनों की दोनों यूज कर लिए cross multiply कर लेते हैं, तो dA into dA क्या होगा, dA square is equal to dc into db यह होगा हमारा third part भी prove, hence prove, I hope यह थोरम आपको clear होगी होगी, कहीं पर कोई doubt होता है, मुझे comment कीजिए, otherwise इस channel को subscribe कीजिए like कीजिए और share कीजिए, thank you students